नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Roshan Sah study point पर। आज की इस वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ के Economics का Chapter-8 लागत की अवधारणाएं के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, जो सीबीएसई अक्सर रिपीट करती है, जो सीबीएसई ने अक्सर एग्जाम में पूछा है, वो भी आंसर के साथ हम इसे बताएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को जरूर दबा दे, ताकि हमारी और भी जो नई वीडियोज़ है वो आपके पास तुरंत और सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, लागत का अर्थ बताइए। लागत क्या होता है? किसी वस्तु की निश्चित मात्रा के उत्पादन के लिए उत्पादक द्वारा कारक और गैर कारक आगतों पर किए जाने वाला खर्च लागत होता है। जब किसी वस्तु की निश्चित मात्रा का उत्पादन करना होता है तो उत्पादक कारक और गैर कारक आगतों पर जो खर्च करता है वही लागत होता है। दूसरा है, दूसरा क्वेश्चन है, अवसर लागत का अर्थ बताइए। तो अवसर लागत क्या होता है? किसी वस्तु की निश्चित मात्रा का उत्पादन करने के लिए लगने वाला कुल खर्च अवसर लागत होता है। इसकी डेफिनेशन बिल्कुल लागत जैसे ही मिलती है, क्योंकि अवसर लागत ही लागत होता है। तो किसी वस्तु की निश्चित मात्रा का उत्पादन करने के लिए लगने वाला कुल खर्च अवसर लागत है। कुल लागत से क्या अभिप्राय है? कुल लागत क्या होता है? स्पष्ट लागत और निहित लागत का जोड़ कुल लागत होता है। जब उत्पादन किया जाता है तो उस पर जो स्पष्ट लागत और निहित लागत लगता है उसका ही जोड़ कुल लागत कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्पादन में परिवर्तन होने से कुल स्थिर लागत कैसे परिवर्तित होता है। ये पूछ रहा है कि उत्पादन में जब परिवर्तन होता है तो जो टीएफसी है वो कैसे परिवर्तित होता है। तो इसने तो सवाल ही गलत पूछ लिया है, क्योंकि जो टीएफसी होता है वो सदैव स्थिर रहता है, समान रहता है। यह उत्पादन में परिवर्तन होने पर भी परिवर्तित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब उत्पादन बढ़ता है तो औसत स्थिर लागत क्यों गिरता है? यानी जब उत्पादन बढ़ता है, उत्पादन में वृद्धि होती है तो एएफसी क्यों गिरता है? तो इसका आंसर है कि जब कुल स्थिर लागत की मात्रा को उत्पादन की बढ़ती हुई इकाइयों से भाग दिया जाता है तो औसत स्थिर लागत कम होता जाता है। यानी जब कुल स्थिर लागत की मात्रा को उत्पादन की बढ़ती हुई इकाइयों से हम भाग देंगे तो जो औसत स्थिर लागत होगा वो कम होता होता आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि औसत कुल लागत औसत परिवर्ती लागत से अधिक क्यों होता है? जो औसत कुल लागत होता है एटीसी या एसी, वो एवीसी से अधिक क्यों होता है हमेशा? तो इसका कारण है क्योंकि उत्पादन के सभी स्तरों पर औसत कुल लागत में या औसत लागत में औसत स्थिर लागत भी सम्मिलित होता है। और ये फार्मूला भी था कि AC equal to A F C plus A V C. तो इसमें क्या होता है, औसत स्थिर लागत भी सम्मिलित होता है, इसीलिए औसत परिवर्ती लागत कभी भी उसको छू नहीं सकता या उसके बराबर नहीं हो सकता। औसत परि-, औसत लागत हमेशा औसत परिवर्ती लागत से अधिक ही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब उत्पादन बढ़ता है तो कुल परिवर्ती लागत का व्यवहार क्या होता है? जब उत्पादन में वृद्धि होती है तो टीवीसी क्या रिएक्ट करता है, उसका व्यवहार क्या होता है? तो आंसर है कि पहले कुल परिवर्ती लागत घटती दर पर बढ़ता है, यानी जब उत्पादन बढ़ेगा तो पहले कुल परिवर्ती लागत यानी टीवीसी घटती दर पर बढ़ेगा और एक बिंदु के पश्चात बढ़ती दर पर बढ़ने लगता है। यानी जब उत्पादन में वृद्धि होती है तो पहले कुल परिवर्ती लागत घटती दर पर बढ़ता है और एक बिंदु के बाद बढ़ती दर पर बढ़ने लगता है। ये टीवीसी का व्यवहार है जब उत्पादन में वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो तीन या चार अंकों का पूछ लिया जाता है कि स्पष्ट लागत और अस्पष्ट या निहित लागत में अंतर कीजिए और प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए। यहाँ पर स्पष्ट लागत और निहित लागत में अंतर बताना है, तो आइए देखते हैं। तो पहला अंतर देखते हैं, जो स्पष्ट लागत होता है वो बाजार से खरीदी गई आगतों पर किए जाने वाला खर्च है। स्पष्ट लागत वो लागत है जब बाजार से कई आ, कोई आगत खरीदा जाता है या कोई इनपुट खरीदा जाता है तो उस पर जो खर्च होता है वो स्पष्ट लागत होता है। लेकिन निहित लागत स्वस्वामित्व आगतों के प्रयोग पर लगने वाला खर्च है, यानी खुद के ही सामानों पर, खुद के ही जो इनपुट्स हैं उनके प्रयोग पर जो लगने वाला अनुमानित खर्च है वो निहित लागत होता है। दूसरा अंतर क्या है कि जो स्पष्ट लागत है ये नकदी भुगतान के रूप में मापा जाता है, जिसे उत्पादक आगतों की खरीद के लिए किसी दूसरे को देता है। स्पष्ट लागत को नकदी भुगतान के रूप में मापा जाता है, जिसे उत्पादक क्या होता है, आगतों के लिए किसी दूसरे को देता है उसका खर्च। लेकिन निहित लागत में क्या होता है, इसे स्वस्वामित्व आगतों के प्रयोग पर लगने वाला अनुमानित खर्च के रूप में इसे मापा जाता है। ये जो निहित लागत होता है इसमें जब स्वस्वामित्व आगतों का प्रयोग किया जाता है तो उस पर जो अनुमानित खर्च लगता है ये उसके रूप में मापा जाता है। क्वेश्चन में उन्होंने उदाहरण भी पूछा था, तो उदाहरण भी बता देना है कि स्पष्ट लागत का उदाहरण है जैसे कि श्रमिकों को मजदूरी, डायरेक्ट उनको नकदी भुगतान किया, बिजली के बिल का भुगतान, ये नकदी भुगतान है, सीधा स्पष्ट लागत है, ये साफ साफ दिख रहा है। लेकिन निहित लागत के जो उदाहरण है वो देखिए, उद्यमी को अपनी इमारत का अनुमानित किराया, उद्यमी की खुद की बिल्डिंग है और वो उसमें उसमें प्रोड्यूस कर रहा है प्रोडक्ट, तो उसका जो अनुमानित किराया होगा वो निहित लागत में होगा। उद्यमी की अपनी पूंजी का अनुमानित ब्याज, ये भी निहित लागत में शामिल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये जो चार या छः अंक में भी पूछ लिया जाता है कि स्थिर लागत और परिवर्ती लागत में अंतर कीजिए और प्रत्येक के दो उदाहरण दीजिए। स्थिर लागत और परिवर्ती लागत के कुछ अंतर। पहला अंतर क्या है कि जो स्थिर लागत होता है वो उत्पादन के स्थिर कारकों पर किए जाने वाला खर्च होता है, लेकिन जो परिवर्ती लागत होता है वो उत्पादन के परिवर्ती कारक पर किए जाने वाला खर्च होता है।
स्थिर लागत जो होता है वो उत्पादन में वृद्धि या कमी होने पर परिवर्तित नहीं होता। जब उत्पादन में वृद्धि होगी तो स्थिर लागत में कोई परिवर्तन नहीं होगा, या उत्पादन में वृद्धि हो या कमी हो। लेकिन परिवर्ती लागतें उत्पादन में वृद्धि होने पर बढ़ती हैं और उत्पादन में कमी होने पर घटती हैं। ये उत्पादन के साथ साथ चलती हैं। लेकिन जो स्थिर लागत होता है वो हमेशा स्थिर ही रहता है, चाहे उत्पादन में वृद्धि हो या कमी हो। तीसरा अंतर क्या रहा है कि जो बंधी लागतें होती है या जो स्थिर लागतें होती है वो तब भी स्थिर रहती है जब उत्पादन का स्तर शून्य होता है। लेकिन जो परिवर्ती लागतें होती है वो उत्पादन शून्य होता है तो परिवर्ती लागतें भी शून्य हो जाती हैं। बंधी लागतें या स्थिर लागतें उत्पादन के शुरू होने से पहले भी वहन की जाती है। जब उत्पादन नहीं स्टार्ट होता है तब भी ये लागतें लगती हैं, लेकिन जो परिवर्ती लागतें होती है वो केवल तब वहन की जाती है, तब लगती है जब उत्पादन शुरू होता है। स्थिर लागत के कुछ मुख्य घटक हैं, जैसे मशीन और प्लांट पर व्यय करना स्थिर लागत है, भूमि या इमारत पर व्यय करना स्थिर लागत है, लाइसेंस की फीस देना, ये सब स्थिर लागत है। लेकिन जो परिवर्ती लागतें हैं वो है कच्चे माल की लागत परिवर्ती लागत हुई, अस्थायी कर्मचारियों को मजदूरी देना परिवर्ती लागत हुई, बिजली का खर्च देना परिवर्ती लागत हुई, और यदि कोई टूट फूट हो गया तो उसका खर्च भी परिवर्ती लागत में आता है। अगला क्वेश्चन है जो चार से छः अंकों का भी पूछ लिया जाता है कि सीमांत लागत और औसत लागत के बीच के संबंध को समझाएँ। औसत लागत और सीमांत लागत के संबंध को हम तालिका द्वारा समझते हैं। औसत लागत देखिए, औसत लागत जब घटता है, बीस से चौदह हो गया, चौदह से ग्यारह पॉइंट तीन हो गया, ग्यारह पॉइंट तीन से नाइन पॉइंट फाइव हो गया, तो जैसे जैसे औसत लागत घटता है सीमांत लागत औसत लागत से कम होता है। देखिए, जब औसत लागत बीस था तो सीमांत लागत दस, औसत लागत चौदह था तो सीमांत लागत आठ। तो जैसे जब जब सीमा औसत लागत घटता है तो सीमांत लागत हमेशा औसत लागत से कम होता है। दूसरा संबंध ये कि जब औसत लागत अपने सबसे न्यूनतम पर होता है, देखिए जब औसत लागत अपने सबसे न्यूनतम पर है, आठ पर है, तो सीमांत लागत उसके बराबर होता है। सीमांत लागत औसत लागत के बराबर होता है। औसत लागत भी आठ है तो सीमांत लागत भी आठ है। तीसरा संबंध ये कि जब औसत लागत बढ़ता है, यानी जब औसत लागत में वृद्धि होती है, जब औसत लागत बढ़ता है, तब सीमांत लागत औसत लागत से अधिक होता है। ये देखिए, जब औसत लागत नौ है तो सीमांत लागत जो है वो सोलह हो चुका है, सीमांत लागत सोलह हो गया है, यानी औसत लागत जब बढ़ेगा तो सीमांत लागत उससे अधिक होगा। औसत लागत और सीमांत लागत के संबंध को आप वक्र द्वारा भी समझा सकते हैं। ये सीमांत लागत का वक्र है और ये औसत लागत का वक्र है। देखिए, जब औसत लागत घटता है या कम हो रहा होता है तो सीमांत लागत जो होता है वो उससे भी कम होता है, जो यहाँ पर दिखा है। दूसरा संबंध ये था कि जब औसत लागत अपने सबसे न्यूनतम बिंदु पर होता है, सबसे न्यूनतम बिंदु पर होता है, तब सीमांत लागत उसके बराबर होता है। तीसरा संबंध ये था कि जब औसत लागत बढ़ता है, जब वो बढ़ता है तो जो सीमांत लागत होता है वो औसत लागत से अधिक होता है, जो कि यहाँ पर है।
यह आप पर डिपेंड करता है कि आप सीमांत लागत और औसत लागत के संबंध को वक्र द्वारा समझाएंगे या तालिका द्वारा, जिसमें आपको सही लगता है आप उसमें समझाएं। और यही वो तीन संबंध है कि जब औसत लागत घटता है तो सीमांत लागत औसत लागत से कम होता है, जब औसत लागत बढ़ता है तो सीमांत लागत औसत लागत से अधिक होता है। तीसरा ये संबंध था कि जब औसत लागत परिवर्तित नहीं होता है, जब वो अपने सबसे न्यूनतम बिंदु पर होता है, तब सीमांत लागत औसत लागत के बराबर होता है। ये जो सीमांत लागत है ये औसत लागत से तेज पाली दिखाता है। जब औसत लागत घटेगा तो वो उससे भी ज़्यादा घट जाएगा, और जब औसत लागत बढ़ेगा तो वो उससे भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, और जब औसत लागत अपने सबसे न्यूनतम पर होगा तो सीमांत लागत बराबर में आ जाएगा उसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीमांत लागत और औसत परिवर्ती लागत के बीच के संबंध को समझाएं। यहाँ पर सीमांत लागत और औसत परिवर्ती लागत के बीच के संबंध को बताना है। औसत परिवर्ती लागत और सीमांत लागत के बीच संबंध ठीक वैसा ही होता है जैसा कि औसत लागत और सीमांत लागत के बीच होता है। इनका संबंध सेम टू सेम औसत लागत और सीमांत लागत के जैसा ही होता है। तो अगर हमारे पास हम सीमांत लागत और औसत लागत के वक्र को जानते हैं, तो अगर हमसे पूछा है औसत परिवर्ती लागत और सीमांत लागत के संबंध को, तो हम औसत लागत की जगह औसत परिवर्ती लागत लिख के उसी वक्र को हम समझा सकते हैं, क्योंकि इनका जो संबंध होता है बिल्कुल सेम टू सेम होता है। तो पहला संबंध क्या है कि जब औसत परिवर्ती लागत गिरता है तो एम सी ए वी सी से कम होता है। मैंने पहले भी बताया था कि ये एम सी जो है वो हमेशा ए सी से और ए वी सी से हमेशा तेज़ रहता है। जब औसत परिवर्ती लागत कम होगा या गिरेगा तो सीमांत लागत औसत, औसत परिवर्ती लागत से कम हो जाएगा। दूसरा ये कि जब औसत परिवर्ती लागत बढ़ता है या ए वी सी बढ़ता है तब सीमांत लागत औसत लागत से, औसत परिवर्ती लागत से अधिक हो जाता है। तीसरा ये कि जब औसत परिवर्ती लागत यानी ए वी सी स्थिर होता है, स्थिर होता है या अपने न्यूनतम बिंदु पर होता है, तब जो सीमांत लागत होता है वो ए वी सी के बराबर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल लागत और सीमांत लागत के बीच के संबंध को समझाएं। ये क्वेश्चन चार अंक का या छह अंक का भी पूछ लिया जाता है।
कुल लागत और सीमांत लागत के संबंध को हम वक्र द्वारा भी समझा सकते हैं कि जो सीमांत लागत गिरता है तो कुल लागत घटती दर पर बढ़ता है, और जब सीमांत लागत बढ़ता है तो कुल लागत बढ़ती दर पर बढ़ता है। तीसरा संबंध ये कि जब कुल लागत, सीमांत लागत अपने सबसे न्यूनतम पर होता है तब कुल लागत घटती दर पर बढ़ना बंद कर देता है। सीमांत लागत और कुल लागत के ये कुछ संबंध हैं कि सीमांत लागत का आकलन उत्पादन की दो अनुक्रमी इकाइयों के कुल लागत के अंतर द्वारा किया जाता है। यानी सीमांत लागत का जो आकलन किया जाता है वो उत्पादन की जो दो लगातार इकाइयाँ होती हैं उनके कुल लागत के अंतर द्वारा किया जाता है, यानी M C N equal to T C N minus T C N minus one. दूसरा संबंध ये कि जब सीमांत लागत घटता है तो कुल लागत घटती दर पर बढ़ता है। तीसरा संबंध ये कि जब सीमांत लागत बढ़ता है तो कुल लागत बढ़ती दर पर बढ़ता है। और चौथा संबंध ये कि जब सीमांत लागत अपने सबसे न्यूनतम बिंदु पर पहुंचता है तो कुल लागत घटती दर पर बढ़ना बंद हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औसत स्थिर लागत के व्यवहार को समझाइए और चित्र का प्रयोग कीजिए। चित्र का प्रयोग करके हमें औसत स्थिर लागत के व्यवहार को बताना है। ये सवाल चार अंक का पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले तो आप औसत स्थिर लागत के डेफिनेशन को बता सकते हो कि जो औसत स्थिर लागत होता है वो उत्पादन के प्रति इकाई स्थिर लागत या बंधी लागत होती है। उत्पादन की प्रति इकाई स्थिर लागत या बंधी लागत औसत स्थिर लागत कहलाती है। और औसत स्थिर लागत का जो वक्र होता है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। ऐसा क्यों होता है वो कारण भी आपको बता देना है। औसत बंधी लागत का जो वक्र होता है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। क्यों होता है उसके कारण को देखते हैं कि जब हम औसत बंधी लागत वक्र के किसी भी बिंदु के मूल्य को उसकी उत्पादन के मात्रा के साथ गुणा करते हैं तो जो गुणनफल होता है वो समान रहता है। समान रहता है यानी फिक्स रहता है, और फिक्स हमेशा कुल स्थिर लागत ही होती है। यानी ए एफ सी को जब हम उत्पादन की मात्रा के साथ गुना करेंगे तो जो आंसर आएगा, जो गुणनफल होगा वो टी एफ सी होगा, जो हमेशा समान रहता है। ये उत्पादन के सभी स्तरों पर समान रहता है, ये होता है। तो इससे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का क्या होगा, क्या होना, तो क्योंकि टी एफ सी उत्पादन के सभी स्तरों पर समान रहता है इसलिए तो जब हम टी एफ सी से ए एफ सी निकालते हैं, जब A F C equal to T F C upon Q होता है, तो जब हम टी एफ सी से ए एफ सी निकालते हैं तो कुल स्थिर लागत यानी टी एफ सी जो होता है वो तो हमेशा स्थिर रहता है, लेकिन क्वांटिटी बढ़ती है। जब हम उत्पादन में वृद्धि करते हैं तो क्वांटिटी बढ़ती है, तो जब क्वांटिटी बढ़ती है और वो टी एफ सी को भाग देता है उससे, तो जो ए एफ सी निकल के आता है वो हमेशा घटता हुआ आता है, वो गिरता हुआ आता है। इसीलिए जो ए एफ सी का जो वक्र होता है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। ये कुछ सूत्र हैं जो तालिका वाले प्रश्नों में हमें काम आते हैं। जब हमसे कुल लागत निकालने को पूछ लिया जाता है या औसत लागत निकालने को पूछ लिया जाता है या औसत परिवर्ती लागत निकालने को पूछ लिया जाता है या सीमांत लागत निकालने को पूछ लिया जाता है, तो इन सूत्रों की सहायता से हम उनको निकाल सकते हैं। तालिका वाले जो प्रश्न होते हैं जिसमें हमें निकालना रहता है T C, T F C या कुछ भी, तो उस ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन क्वेश्चनों पे हमें ध्यान देना है सही से। तो देखिए ये पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि उत्पादन के शून्य स्तर पर टी एफ सी साठ है तो कुल लागत ज्ञात कीजिए। हमें यहाँ पर टी सी निकालना है और इसने हमें क्या रखा है कि जो टी एफ सी है वो उत्पादन के शून्य स्तर पर क्या है, साठ है, तो कुल लागत निकालो। तो जो कुल लागत होता है वो कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्ती लागत का जोड़ होता है कुल लागत। तो बस हमें वही निकालना है। जो टी एफ सी होता है हमें पता है, टी एफ सी उसने क्या दे रखा था, टी एफ सी दे रखा था साठ। तो जो टी एफ सी होता है वो हमेशा स्थिर रहता है, वो कभी भी चेंज नहीं होता, यानी उत्पादन की सभी इकाइयों पर जो टी एफ सी रहेगा वो साठ ही रहेगा। तो हमने टी एफ सी निकाल लिया और हमारे पास टी वी सी पहले से ही था, तो बस हमें उसको जोड़ देना है। जीरो में हम साठ जोड़ देंगे तो टी सी क्या आ जाएगा साठ, सोलह में हम साठ जोड़ देंगे तो छिहत्तर, बाईस में हम साठ जोड़ देंगे तो बिरासी, उनतीस में हम साठ जोड़ देंगे तो नवासी, बयालीस में हम साठ जोड़ देंगे तो एक सौ दो और अड़तालीस में साठ जोड़ देंगे तो एक सौ आठ। ये आराम से निकल जाएगा ऐसे।
अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि यदि स्थिर लागत 30 है, यानी जो टीएफसी है वो 30 है, तो एमसी और टीसी ज्ञात कीजिए, यानी सीमांत लागत और कुल लागत ज्ञात कीजिए। तो अभी हमने अभी अभी हमने देखा था कि कुल लागत कैसे निकालते हैं। जब कुल लागत निकल जाएगा तो हम सीमांत लागत भी निकाल देंगे। तो जो कुल स्थिर लागत है वो क्या है, 30 है, और जो स्थिर लागत होता है वो अपने सभी इकाइयों पर समान रहता है। 30 है तो वो हर एक जगह 30 ही 30 होगा। तो हमें कुल स्थिर लागत मिल गया और हमें कुल परिवर्ती लागत भी पहले से ही मिला हुआ है। तो जब हमें कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्ती लागत मिल चुका है तो हम उसको जोड़ देंगे और कुल लागत निकाल लेंगे। तो जीरो में हमने तीस जोड़ा तो तीस आया, बीस में हमने तीस जोड़ा तो पचास आया, पचास में पचास में हमने तीस जोड़ा तो अस्सी आया कुल लागत, और जब हमने सौ में तीस जोड़ा तो कुल लागत एक सौ तीस आया। बस जब जैसे ही हमें कुल लागत मिला हम वैसे ही सीमांत लागत आराम से निकाल लेंगे। तो तो पहले स्थान पर कुछ नहीं होगा क्योंकि जो उत्पादन है वो शून्य है और कुल परिवर्ती लागत भी जो है वो भी शून्य है। दूसरे में जब हम 50 टीसी के 50 में से 30 को हम घटा देंगे, 50 में से 30 को तो कितना आएगा, 20 आएगा। फिर 80 में से 50 को घटाएंगे तो 30 आ जाएगा। फिर 130 में से 80 को घटा देंगे तो 50 आ जाएगा। यानी कुल लागत में जो परिवर्तन होगा बस हमें उसको घटा वही दे वही सीमांत लागत में लिख देना है, जिसका फार्मूला भी यहाँ पर है।
अगला प्रश्न है कि माना कुल स्थिर लागत 120 है तो कुल लागत, कुल परिवर्ती लागत तथा सीमांत लागत ज्ञात कीजिए। इसने टीएफसी बोला है कि 120 है और कुल लागत, कुल परिवर्ती लागत तथा सीमांत लागत को ज्ञात करना है और यह तालिका है। इस तालिका में उत्पादन की इकाइयाँ हैं और औसत कुल लागत है। औसत कुल लागत ही औसत लागत होता है, तो औसत लागत इन्होंने दे रखा है। तो बस हमें ये देखना है कि जो चीज़ जो इन्होंने हमें दिया है हम उसके फार्मूले से क्या निकाल सकते हैं। तो जो एसी का फार्मूला वो होता है वो होता है टी सी अपॉन क्यू, ये एसी का फार्मूला है। तो अगर ये A C equal to T C upon Q हो सकता है तो यानी जब ये क्यू इस तरफ चला जाएगा तो टी सी निकल सकता है, यानी टी सी बराबर ए सी इंटू क्यू, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। तो इससे क्या होगा, टी सी निकल जाएगा, कुल लागत निकल जाएगा। कुल लागत निकल जाएगा तो फिर कुल परिवर्तित लागत भी निकल जाएगा आराम से, क्योंकि जो टी वी सी होता है वो T C minus T F C होता है। और अगर कुल लागत निकल गया तो सीमांत लागत भी आराम से निकल जाएगा। तो बस जैसे कि फार्मूले में था कि T C equal to A C into Q, तो बस हमें वही करना है। 240 को हम एक से गुना करेंगे उत्पादन की इकाई से क्यू से, तो 240 आएगा पहले। फिर 160 को 2 से गुना करेंगे तो 320 आएगा। फिर 140 को 3 से गुना करेंगे तो 420 आएगा। 160 को हम 4 से गुना करेंगे तो 640 आएगा। 180 को हम 5 से गुना करेंगे तो 900 आएगा। तो कुल लागत ऐसे निकल जाएगा। और जब कुल लागत निकल जाएगा तो कुल परिवर्ती लागत भी आराम से निकल जाएगा, क्योंकि कुल स्थिर लागत हमें इन्होंने पहले से ही दे रखा है।
तो कुल स्थिर लागत 120 था तो हम उसको टीसी यानी कुल लागत में से माइनस कर देंगे तो टीवीसी निकल जाएगा। तो 240 में से हमने 120 माइनस करा तो 120 आया। फिर हमने 320 में से 120 माइनस करा तो 200 आया। 420 में से हमने 120 माइनस करा तो 300 आया। ऐसे ही करके ये प्रक्रिया चलेगी और कुल परिवर्ती लागत आराम से निकल जाएगा। अब
बात की जाए सीमांत लागत की, तो सीमांत लागत का सीमांत लागत के निकालने का फार्मूला होता है T C N minus T C N minus one. लेकिन जो हम सीमांत लागत को कुल परिवर्ती लागत से भी निकाल सकते हैं, क्योंकि जो कुल परिवर्ती लागत होता है वो बिल्कुल कुल लागत की तरह व्यवहार करता है। तो सीमांत लागत हम कुल परिवर्ती लागत से निकाल सकते हैं, यानी T V C N minus T V C N minus one. तो जो कुल परिवर्ती लागत की जो पहली इकाई रहेगी वो सीमांत लागत के बराबर ही रहेगी। तो जो कुल परिवर्ती लागत 120 है तो सीमांत लागत भी 120 होगा। फिर हम घटाएंगे, 200 में से 120 को घटाएंगे तो 80, 300 में से 200 को घटाएंगे तो 100, 520 में से 300 को घटाएंगे तो 220 सीमांत लागत हो जाएगा। फिर 780 में से 520 को घटाएंगे तो सीमांत लागत 260 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यह मानकर कि कुल स्थिर लागत 24 है, निम्न तालिका को पूरा कीजिए। यहाँ पर इन्होंने कुल स्थिर लागत दे दिया, टीएफसी दे दिया है, टीएफसी है 24, और इन्होंने उत्पादन की इकाइयाँ दी हैं और औसत कुल लागत दिया है, जिसे हम औसत लागत भी बोलते हैं, इन्होंने ये दिया है। तो ये बिल्कुल सेम टू सेम ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह है। तो टीवीसी निकालने के लिए, टीवीसी और एमसी निकालने के लिए हम पहले टीसी निकालेंगे एसी की सहायता से। तो एसी बराबर टीसी अपॉन क्यू होता है, और इसी फार्मूले को जब हम उल्टा कर देते हैं तो टीसी बराबर क्या हो जाता है, एसी इंटू क्यू। तो बस हमें टीसी ऐसे ही निकाल लेना है। 50 को हम एक से गुना करेंगे तो टीसी आ जाएगा 50 कुल लागत, फिर 40 को हम 2 से गुना करेंगे तो 80, 45 को 3 से गुना करेंगे तो 135। टीसी ऐसे निकल जाएगा। टीसी अब ऐसे निकल गया तो हम टीवीसी भी आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कुल स्थिर लागत है जो कि 24 है। तो 50 में से 24 गया तो 26, 80 में से 24 गया तो 56, 135 में से 24 गया तो 111। और जब हमें टीवीसी मिल गया तो हम आसानी से सीमांत लागत निकाल सकते हैं, क्योंकि टीवीसी की पहली इकाई 26 है तो सीमांत लागत की भी पहली इकाई 26 होगी। फिर हम उसमें से माइनस कर देंगे, 56 में से 26 को माइनस करेंगे तो 30, फिर 111 में से 56 को माइनस करेंगे तो 55। तो सीमांत लागत आराम से ऐसे निकल जाएगा।